Hello guys, welcome back to Pi Study Circle. My name is Anjum और आज की इस वीडियो में मैं class tenth NIOS economics जिसका कोड 214 है, मैं इसका Chapter 13 जिसका नाम है कीमत और मात्रा के निर्धारण में सरकार की भूमिका, यानी कीमत और मात्रा को तय करने में सरकार की क्या भूमिका होती है। मैं इस चैप्टर के सभी most important questions with answers आप सभी के साथ इस वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ और पिछले सभी चैप्टर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं पिछली वीडियोज़ में आप सभी के साथ डिस्कस कर चुकी हूँ और पिछली सभी वीडियोज़ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो चलिए गाइस देखते हैं कि इस चैप्टर में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। गाइस आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहती हूँ कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और अगर आपको हमारी वीडियो हेल्पफुल लगे तो आप अपने सभी फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और हाँ गाइस, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो देखते हैं गाइस कि इस चैप्टर का हमारा पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है। हमारा पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसका नाम है समर्थन कीमत क्या है, यानी सपोर्टिव प्राइस क्या है। समर्थन कीमत ऐसी कीमत होती है जो सरकार द्वारा उत्पादकों और विशेष रूप से किसानों के हितों की रक्षा करने के लिए संतुलन कीमत से अधिक, संतुलन कीमत से ज़्यादा निश्चित यानी तय की जाती है। यानी कि समर्थन कीमत क्या होती है? समर्थन कीमत वो होती है जो हम, जो हमारे देश की जो सरकार है ना, वो हमारे देश के जो उत्पादक हैं या जो किसान हैं, किसान और जो उत्पादक होते हैं ना, वो जो जिस भी वस्तु का उत्पादन करते हैं उनके उत्पादन, उनके उत्पाद की, उनके प्रोडक्ट की एक न्यूनतम कीमत सरकार तय करती है कि इस न्यून कम की कम से कम ये लोग, ये जो प्रोड्यूसर्स और किसान हैं, कम से कम अपने उत्पाद को इस कीमत पर बेच सकेंगे, इससे कम कीमत पर नहीं बेचेंगे। तो उसे क्या कहा जाता है? समर्थन कीमत कहा जाता है। चलिए गाइस मैं आपको एक एग्जांपल के द्वारा समझाती हूँ कि मान लीजिए कि मान लीजिए कि किसान गेहूं का उत्पादन करते हैं तो सरकार क्या करती है कि सरकार एक, सरकार गेहूं की एक न्यूनतम कीमत तय कर देती है कि जितने भी किसान हैं वो इस कीमत पर अपने गेहूं को बेच सकेंगे, जिससे कि उनका जो, उनकी जो उत्पादन लागत लगी है गेहूं को बनाने में, उनकी जो उत्पादन लागत लगी है उन्हें पूरी मिल सके। इसलिए सरकार क्या करती है, एक समर्थन कीमत तय करती है। और हाँ गाइस, समर्थन कीमत हमेशा संतुलन कीमत से अधिक यानी संतुलन कीमत से ज़्यादा तय की जाती है हमेशा। तो चलिए गाइस इसी के साथ देखते हैं हमारा अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। हमारा अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि नियंत्रित कीमत किसे कहते हैं, यानी कंट्रोल प्राइस किसे कहते हैं। नियंत्रित कीमत वह कीमत होती है जो सरकार द्वारा उपभोक्ताओं के हितों की रक्षा करने के लिए संतुलन कीमत से कम निश्चित की जाती है। यानी कि समर्थन कीमत तो संतुलन कीमत से ज़्यादा तय की जाती है और जो ये नियंत्रित कीमत है, कंट्रोल प्राइस है, ये संतुलन कीमत से कम तय की जाती है। और सरकार नियंत्रित कीमत कैसे तय करती है? सरकार क्या करती है, कुछ वस्तुओं की जो कीमत होती है उनकी एक नियंत्रित कीमत तय कर देती है, जिससे कि जिससे कि उन वस्तुओं को उन वस्तुओं को बेचने पर उपभोक्ताओं से ज़्यादा पैसा वसूल ना किया जा सके, यानी उपभोक्ताओं से उन वस्तुओं के लिए ज़्यादा पैसा ना लिया जा सके।
इसलिए सरकार क्या करती है, कुछ वस्तुओं की एक नियंत्रित कीमत तय करती है, जैसा कि गेहूँ, चावल या मिट्टी का तेल, इन सभी की क्या करती है सरकार, एक नियंत्रित कीमत तय कर देती है कि इस कीमत से ज़्यादा कीमत उपभोक्ताओं से कोई भी वसूल ना कर सके, उसे क्या कहा जाएगा, नियंत्रित कीमत। तो गाइस आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहती हूँ कि अगर आपको इस चैप्टर के पिछले सभी चैप्टर्स के pdf चाहिए या आपके पास जो अदर सब्जेक्ट्स हैं like Hindi, English, data entry, painting, उन सभी के pdf चाहिए तो आप हमारे इस Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो चलिए गाइज आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला Important Questions है कि कर और आर्थिक सहायता किसी वस्तु की बाजार कीमत को कैसे प्रभावित, कैसे इफेक्ट करती है। यानी जो कर होता है और जो आर्थिक सहायता होती है वो बाजार कीमत को किस तरह से इफेक्ट करती है। कर क्या होता है, कर सरकार, सरकार क्या करती है, कर लोगों से वसूल करती है, और जो आर्थिक सहायता होती है वो आर्थिक सहायता लोगों को देती है। तो इसलिए कर सरकार के लिए क्या हो जाएगा, कर तो हो जाएगी सरकार के लिए आय और आर्थिक सहायता हो जाएगी सरकार के लिए व्यय। तो ये जो कर और आर्थिक सहायता है वो ब-, वस्तु की जो बाजार कीमत होती है उसको किस तरीके से इफेक्ट करती है। तो चलिए देखते हैं कि सरकार वस्तुओं के उत्पादन एवं उनकी बिक्री तथा कच्चे माल आदि के आयात पर विभिन्न प्रकार के कर लगाती है, जो उत्पादन शुल्क, बिक्री कर और आयात शुल्क के रूप में होते हैं। यानी सरकार जो होती है वो जो वस्तुओं का जो उत्पादन करते हैं, उनकी बिक्री करते हैं या फिर आयात करते हैं, उन पर अलग-अलग तरह के टैक्स लगाती है। वैसे तो गाइस आजकल सिर्फ एक ही टैक्स चलता है जिसका नाम है जीएसटी, लेकिन उसके अलावा एक और टैक्स है वो है आयात शुल्क। यानी सरकार ये, उम, उत्पादन और बिक्री कर और आयात शुल्क के रूप में सरकार टैक्स लेती है। ये जो करें हैं, ये जो टैक्सेस हैं, सरकार को उत्पादकों, विक्रेताओं तथा इन वस्तुओं के आयात करने वालों द्वारा भुगतान किए जाते हैं। यानी ये जो, ये जो टैक्स होते हैं गाइस, सरकार किन से वसूल करती है, उत्पादकों, विक्रेताओं और जो इन वस्तुओं को जो आयात करते हैं लोग, उनसे ये टैक्स सरकार लेती है। और इन वस्तुओं के जो उत्पादक हैं, इन वस्तुओं के जो प्रोड्यूसर्स हैं, जो विक्रेता हैं या इन वस्तुओं को जो आयात करने वाले लोग हैं, वो इन्हें किससे वसूल करते हैं, इन, इन टैक्स को किन, किन से वसूल करते हैं, वो क्रेताओं से वसूल करते हैं। इसलिए ये जो कर हैं, ये जो टैक्स हैं, इन वस्तुओं की बाजार कीमत में वृद्धि यानी बढ़ोतरी करते हैं। यदि सरकार इन करों की दरों को बढ़ा देती है तो इन वस्तुओं की बाजार कीमत भी बढ़ जाएगी। यानी गाइस, यानी गाइस सरकार जो टैक्स लगाती है वो किन से वसूल करती है, वो उत्पादक और विक्रेता और आयात करने वाले लोगों से इन टैक्स को वसूल करती है। और ये लोग और जो उत्पादक विक्रेता होते हैं वो उन्हें किससे वसूल करते हैं? वो क्रेताओं से इस इस टैक्स को वसूल करते हैं। चलिए गाइस, मैं आपको एक एग्जांपल के द्वारा समझाती हूँ कि मान लीजिए किसी वस्तु को बनाने में दस रुपये लगे और सरकार उस पर दो रुपये का टैक्स लगाती है, तो उत्पादक को वो वस्तु कितने में पड़ी? बारह में। तो वह क्रेताओं को कि, किस कितने रुपए में बेचेगा? वो चाहे तो तेरह रुपये में बेच सकता है, चौदह रुपये में या पंद्रह रुपये में। मान लीजिए कि उसने अपना प्रॉफिट ऐड करके क्रेताओं को पंद्रह रुपये में उस वस्तु को बेचा। तो इस हिसाब से कुल मिलाकर अल्टीमेटली ये पूरा का पूरा टैक्स किससे वसूल किया जा रहा है? क्रेताओं से। यानी ये पूरा का पूरा टैक्स क्रेताओं से वसूल कराया जा रहा है। और अगर सरकार इन टैक्स रेट को बढ़ा देती है, मान लीजिए दो की जगह तीन रुपये कर देती है, तो तो उत्पादक क्या करेंगे? वो उसे सोलह रुपये में या सत्रह रुपये में उस वस्तु को बेचेंगे। यानी इस हिसाब से कि अगर सरकार इन इन करों में बढ़ोतरी करती है तो इनकी क्या हो जाएगी? बाजार कीमत भी बढ़ जाती है। दूसरी ओर वस्तुओं को आम आदमियों को उचित मूल्य पर उपलब्ध कराने के लिए सरकार कुछ वस्तुओं के उत्पादकों को आर्थिक सहायता भी देती है। इसलिए आर्थिक सहायता में वृद्धि या बढ़ोतरी करने से वस्तु की बाजार कीमत में क्या हो जाती है? कमी हो जाती है। यानी गाइस दूसरी ओर कुछ वस्तु, जो वस्तुएँ होती हैं वो आम आदमियों को आ, आत्म आम आदमियों को उचित मूल्य पर उपलब्ध कराने के लिए सरकार क्या करती है? उन्हें आर्थिक सहायता देती है। और जब उन्हें वो आर्थिक सहायता देती है, आर्थिक अगर सरकार आर्थिक सहायता देने में बढ़ोतरी करती है तो क्या होती है? वस्तु की जो बाजार कीमत है उसमें कमी हो जाती है। और इसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है फर्टिलाइज़र कंपनियाँ। फर्टिलाइज़र कंपनियाँ जो खाद का उत्पादन करती हैं, सरकार क्या करती है? ऐसी कंपनियों को, खाद का उत्पादन करने वाली कंपनियों को सरकार आर्थिक सहायता देती है, जिससे वो खाद का उत्पादन करते हैं और उन्हें किसानों को कम उचित मूल्य पर क्या करते हैं? उपलब्ध कराते हैं। जिससे कि क्या होता है, किसानों को अगर खाद मिलेगी तो देश में फसल अच्छे से होगी। तो इस तरीके से सरकार क्या करती है, कुछ उत्पादकों को, मतलब कुछ वस्तुओं के जो उत्पादक होते हैं उनको आर्थिक सहायता देती है। और आर्थिक सहायता देती है तब अगर वो आर्थिक सहायता में बढ़ोतरी कर देती है तो क्या होता है, वस्तु की बाजार कीमत कम हो जाती है। यानी कुल मिलाकर अगर सरकार टैक्स लेती है तो वस्तु की बाजार कीमत में बढ़ोतरी हो जाती है, वस्तु की जो बाजार कीमत होती है वो बढ़ जाती है। और अगर सरकार आर्थिक सहायता देती है उत्पादकों को तो क्या होता है, वस्तु की बाजार कीमत में कमी हो जाती है।
तो चलिए गाइस देखते हैं। गाइस आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहती हूँ कि अगर आपको इस सब्जेक्ट के आपके पास जो अदर सब्जेक्ट्स हैं जैसे Hindi, English, social science, T social science और क्या नाम है आपका डाटा डाटा एंट्री, पेंटिंग, इन सभी के अगर आपको TMA चाहिए तो आप हमें हमारे इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको थोड़ा चार्ज पे करना होगा। तो इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला Important Questions है कि दोहरी कीमत यानी डबल प्राइस क्या होता है। दोहरी कीमत ऐसी नीति है जिसमें किसी वस्तु के उत्पादन यानी किसी वस्तु का प्रोडक्शन का एक भाग उचित दर दुकानों यानी राशन की जो दुकान होती है, राशन की दुकानों द्वारा नियंत्रित कीमत पर बेचा जाता है और शेष भाग मांग और पूर्ति की शक्तियों द्वारा निर्धारित कीमत पर खुले बाजार में प्रचलित कीमत पर क्या होता है, बेचा जाता है। यानी कि दोहरी कीमत क्या होती है? दोहरी कीमत वो होती दोहरी कीमत वो होती है कि सरकार किसी वस्तु की एक दोहरी कीमत तय कर देती है। मान लीजिए कि हमारे देश में गेहूं का उत्पादन 100 किलो गेहूं का उत्पादन हुआ तो क्या हो तो क्या होता है, सरकार क्या करती है, वो 50 किलो गेहूं का तो क्या करेगी, राशन की जो दुकान है उस पर भेजेगी ताकि जो गरीब लोग हैं उनको गेहूं मिल सके, और जो 50 के जो शेष भाग हमारा 50 किलो है बचा हुआ भाग, वो क्या करती है, वो बाजार में जो कीमत चल रही होती है वो बाजार में बेचने के लिए प्रचलित कीमत पर बेचती है। तो इस तरीके से दोहरी कीमत क्या होती है कि वह आधा भाग तो राशन की दुकानों पर भेज देती है और आधा भाग बाजार में बेचने के लिए सरकार भे, भेज भेजती है। तो उसे क्या कहा जाता है, दोहरी कीमत कहा जाता है। उसी कहा जाता है वस्तु की दोहरी कीमत। तो चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला Important Question. हमारा अगला Important Question है कि समर्थन कीमत किसानों के हितों की रक्षा कैसे करती है, यानी सपोर्टिव प्राइस जो होता है वो किसानों के हितों की रक्षा किस तरीके से करती है। गाइस ये जो क्वेश्चन है ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट मोस्ट Important Question है, ये एग्जाम में काफ़ी बार रिपीट हुआ है, तो इस क्वेश्चन की आप अच्छे तरीके से तैयारी कर लेना। बाकी सभी क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बट ये जो क्वेश्चन है ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट Important Question है, तो इसकी आप अच्छे से तैयारी कर लेना। समर्थन कीमत समर्थन कीमत किसानों को उनके उत्पाद की एक न्यूनतम कीमत के भुगतान को सुनिश्चित यानी तय करती है ताकि उनकी उत्पादन लागत पूरी हो सके। यानी कि समर्थन कीमत क्या होती है, समर्थन कीमत वो होती है जो उत्पादक होते हैं, जो किसान होते हैं, उनके जो उत्पाद, उनका जो प्रोडक्ट होता है, उनकी एक न्यूनतम मिनिमम प्राइस का भुगतान करने को तय करती है ताकि जिससे कि जो किसान हैं उनके उत्पाद की उन्हें उत्पादन लागत पूरी हो सके या पूरी मिल सके।
तो उसे क्या कहा जाएगा? समर्थन कीमत। भारत में खाद्यान्न जैसे गेहूं, चावल, गेहूं, चावल, तिलहन, चना आदि, ये सब इनकी नीची कीमत का किसानों पर बुरा प्रभाव पड़ता है। उनकी खाद्यान्न उत्पादन में रुचि समाप्त हो सकती है। यानी गाइस भारत में हमारे जो खाद्यान्न की फसलें हैं जैसे कि गेहूं, चावल, तिलहन, तिलहन या चना आदि, इन सभी की अगर नी, कीमत नीची हो जाए तो क्या होगा? किसानों पर बहुत बुरा इफेक्ट पड़ेगा। और खाद उनकी जो किसान हैं उनकी खाद्यान्न में उनकी जो चावल, तिलहन, गेहूं, चना, इन सभी का उत्पादन करने में क्या होगा? उनकी रुचि समाप्त भी हो सकती है। इससे खाद्यान्न की क्या होगी? बहुत अधिक कमी हो सकती है हमारे देश में इन सभी चीज़ों की, गेहूं चावलों की, इन सभी की ये जो खाद्यान्न की जो फसलें हैं इनकी कमी क्या हो सकती है? बहुत ज़्यादा कम हो सकती है, बहुत ज़्यादा कमी हो सकती है। इसलिए कृषि उत्पादों के लिए, ये जो खेती के उत्पाद होते हैं इनके लिए समर्थन कीमत की व्यवस्था अपनाई जाती है। यानी कृषि उत्पादों के लिए सरकार क्या करती है? एक समर्थन कीमत तय करती है। समर्थन कीमत किसानों के लिए यह तय करती है कि वे अपने उत्पाद को, वे अपने प्रोडक्ट को कम से कम इस कीमत पर बेच सकेंगे। यानी गाइस सरकार क्या करती है? एक समर्थन कीमत तय करती है और समर्थन कीमत के द्वारा क्या करती है? जो किसान होते हैं उनके जो उत्पाद होते हैं वो कम से कम उनकी एक न्यूनतम कीमत तय करती है कि कम से कम सभी किसान इस कीमत पर अपने उत्पाद को बेच सकेंगे ताकि उनकी जो उत्पादन लागत है वो उन्हें पूरी मिल सके। तो इस तरीके से समर्थन कीमत क्या करती है? किसानों के हितों की रक्षा करती है। तो चलिए इसी के साथ हमारे आज के सभी Important Questions यहीं समाप्त हुए। तो गाइस जाने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहती हूँ कि इस चैनल के अलावा हमारा एक और चैनल है जिसका नाम है लर्न English, English बाय तबस्सुम। इस चैनल पर English के सभी मोस्ट Important Questions की क्लासेस चल रही हैं और क्या नाम है गाइस इस चैप्टर पर, इस सॉरी इस चैनल पर ग्रामर भी सिखाई जा रही है। यानी गाइस इस हमारा जो दूसरा चैनल है जिसका नाम है लर्न English, इस चैनल पर English का पूरा कोर्स कराया जा रहा है। तो आप हमारे इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हैं जिसका नाम है लर्न English बाय तबस्सुम। तो चलिए गाइस मिलती हूँ मैं अगली वीडियो में अगले चैप्टर के मोस्ट Important Questions के साथ आप सभी के साथ। तो तब तक के लिए कीप स्टडी इन पाई स्टडी।